हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। मैं बिल्कुल अच्छी हूँ आप लोगों की दुआ से। तो दोस्तों आज मैं जिस video का Reaction लेके आई हूँ वो है पवन भैया का एक छोटा सा interview, जिसमें ये बात कर रहे हैं Pawan Singh का पार्टी बनाने पर बड़ा ऐलान बताया, Vidhansabha का क्या है प्लान। मतलब पवन भैया बता रहे हैं अपना प्लान कि आगे उनका प्ल-, क्या प्लान है Vidhansabha को लेके। तो मुझे लग रहा है हमें जल्दी जल्दी video देख लेनी चाहिए, उसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले आप लोग चैनल को subscribe करें, video को लाइक करें और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप लोगों को Reaction कैसा लगता है और नेक्स्ट video आप किस चीज़ की देखना पसंद करते हैं। और दूसरी बात दोस्तों कि मेरे अभी एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, 22 तारीख को मेरा एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा, तो उसके बाद जो भी video आप बोलोगे मैं उसी का Reaction जल्दी से जल्दी लेके आ जाऊंगी। तो जल्दी जल्दी हम video, video देखते हैं, एंजॉय करते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे।
अच्छा सर, सुनने में आ रहा है कि आप एक पार्टी भी अलग क्या बनाने वाले हैं साथ में।
इसका ब- इसका फैसला हम लोग दिल से जिस दिन क्लियर कर लेंगे तो आप सबसे शेयर ज़रूर करेंगे।
मैं हूं मनोज कुमार सिंह और आप देख रहे हैं बिहार तक। काराकाट लोकसभा का चुनाव खत्म हो गया, उसके बावजूद भी काराकाट लोकसभा के निर्दलीय प्रत्याशी Pawan Singh जी हमारे साथ हैं। ये लगातार काराकाट लोकसभा में दौरा इनकी जारी है, सुख दुख में हर लोगों से मिल रहे हैं, आज भी मिल रहे हैं। एक श्रेया सिंह जिनकी हत्या हुई है, आत्महत्या, उसके लिए भी ये लगातार प्रयास है कि उसको न्याय मिले और ये लगातार लोगों से मिलते हैं। आइए सीधे उनसे बात करते हैं। सर, बिहार तक में पहले आपका स्वागत है सर।
जी सर, धन्यवाद।
सर ये बताइए सर कि काराकाट लोकसभा चुनाव खत्म हो गया, उसके बाद भी आप काराकाट लोकसभा में घूम रहे हैं, क्या मतलब जनता से लिए?
मैं उतना ही बोलता हूँ जितना मैं कर सकूँ। मैंने बोला था कि मैं हमेशा हर किसी के सुख दुख में खड़ा हूँ और हमेशा खड़ा रहूँगा, ये मेरा फ़र्ज बनता है।
कितने लोग चुनाव में आते हैं फिर चले जाते हैं, लेकिन आपको जनता से काफ़ी लगाव है, जनता से मिले भी, जनता क्या आपके बारे में,
कितने कमज़ोर हो गए हैं भैया, है ना, इलेक्शन के बाद।
सर कुछ भी हो, अपने घर से दूर थोड़ी कोई जाता है, अपने घर में ही रहना है, आदमी घर में ही रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल
आगे क्या सोचे हैं जनता के लिए?
<clears throat> मैं तो एज ए एक इंसान, एज ए एक कलाकार, मैं यही चाहूँगा ना कि हर घर में खुशी हो, सब कोई हंसता हुआ दिखे, कहीं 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 दुख ना दिखे।
बिल्कुल।
मैं मैं यही कहूँगा सर।
अच्छा, अभी इसी बीच औरंगाबाद में एक श्रेया सिंह की हत्या हुई है, लोग, ए, पुलिस न्याय कर रहे, आप भी उसमें आए, क्या मामला क्या?
मामला <clears throat> क्या है क्या नहीं, उससे बहुत कुछ ये नहीं है। मेरा कहना सिर्फ यही है कि निर्दोष फंसना नहीं चाहिए और दोषी बचना नहीं चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल,
न्याय हो, सही जांच हो, क्या है क्या नहीं, मैं यही कहूँगा।
एग्जैक्टली यार, हर कोई यही चाहता है।
प्रशासन ने भी कहा कि सात दिन तक अंदर समय लिया जाए, दो दिन बीत गए, उसके बाद अगर कुछ नहीं होता तो क्या आपकी तरफ से?
हाँ तो सर अभी पाँच दिन छः दिन है ना, इसके बाद <clears throat> हम लोग देखेंगे।
5 दिन बचे हैं।
हाँ ये है कि इतना ज़रूर है कि सच्चाई सामने आनी चाहिए और दोषी को सज़ा मिलनी चाहिए।
अच्छा, आपको काफ़ी अच्छा खासा वोट मिला, इसके लिए पब्लिक को क्या कहेंगे?
मैं थोड़ा सा अभी बड़ी दुखी माहौल में आदमी यहाँ आया है, मैं बोल भी नहीं पा रहा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन जितना मुझे आशीर्वाद मिला यहाँ से, ये मेरा सौभाग्य है।
अच्छा सर, सुनने में आ रहा कि आप एक पार्टी भी अलग क्या बनाने वाले हैं साथ में?
बहुत आशीर्वाद।
इसका इसका फैसला हम लोग दिल से जिस दिन क्लियर कर लेंगे तो आप सबसे शेयर ज़रूर करेंगे।
तो सुना आपने, Pawan Singh जी ने कहा कि जीत हो या हार हो, इसके बाद कुछ भी हो, हम लगातार काराकाट में बने रहेंगे, सुख दुख में लोगों से मिलते रहेंगे। मनोज कुमार सिंह, बिहार तक, सासाराम।
तो जी आप लोगों ने सुना कि पवन भैया ने क्या कहा। उनका यही कहना है कि काराकाट में कोई भी दिक्कत होगी, कोई भी परेशानी होगी तो मैं उनके लिए हर टाइम अवेलेबल रहूँगा। आप लोगों को पता है कांड हो गया वहाँ पे, है ना, एक बच्ची के साथ बहुत बुरा हुआ है, तो उसके ऊपर पवन भैया का कहना है कि प्रशासन ने 7 दिन का टाइम मांगा, जिसमें अभी 2 दिन ही गए हैं, 5 दिन अभी बाकी हैं। अगर 5 दिन में प्रशासन कुछ नहीं कर पाएगा तो ही हम कुछ करेंगे, क्योंकि अभी तो हम कुछ नहीं कर सकते ना, क्योंकि अभी तो उनका जो टाइम है वो तो उनको देना पड़ेगा ऑब्वियसली। और इनका ये कहना है कि दोषी को सज़ा मिलनी चाहिए और जो दोषी नहीं है उनको नहीं, मतलब है ना, उनको न्याय मिलना चाहिए। और पार्टी को लेके मैं हमेशा आपको यही बात बोलती थी कि पवन भैया जब तक ऑफिशियल अनाउंस नहीं करेंगे तब तक हम नहीं उस चीज़ को मान सकते। तो अभी भी डायरेक्ट क्वेश्चन करने के बाद भी पवन भैया ने उनको साफ-साफ यही बात कह दी है कि जब चर्चा होगी, कुछ डिस-, डिसाइड होगा, अभी कोई डिसीजन आया नहीं है हमारी तरफ से, तो मैं आपको फॉर श्योर बता ही दूंगा। तो बहुत अच्छा interview दिया और बहुत कमज़ोर हो गए हैं ये इलेक्शन के बाद। और उन्होंने ये भी स्वीकारा है कि काराकाट की जनता ने इनको प्यार बहुत दिया है। फर्स्ट टाइम अगर कोई इलेक्ट होता है, खड़ा होता है इलेक्शंस में और उसको इतनी वोट मिल जाए तो ये बहुत मायने रखता है। तो मुझे ये video अच्छी लगी, आप लोग कैसे लगे प्लीज़ मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसी के साथ मैं इस video को यहीं पे करती हूँ खत्म। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Tata bye bye.